मुजफ्फरपुर के किसान आज सब्जी उत्पादन में पूरे बिहार में एक अलग मुकाम रखते हैं और यही वजह है कि मुजफ्फरपुर के मीनापुर और कांटी में बड़े पैमाने पर वैज्ञानिक तरीके से किसान जो है वो खेती कर रहे हैं। अभी हम एक टमाटर के खेत में मौजूद है और यहाँ पे देखिए स्टॉकिंग तकनीक से ये टमाटर की खेती की गई है और इसी विधि से यहाँ पर शिमला मिर्च की भी खेती होती है। किस तरह की दिक्कत आती है और किस तरह अगर सहयोग आप लोगों को मिले तो आप लोग और बेहतर कर सकते हैं?
हम लोग के इस बारे में जानकारी पूरी जानकारी नहीं है। और ना ही सरकार के तरफ़ से हमें कोई जानकारी मिलती है। और भली भांति कांटी के दुकानदार से जो बताते हैं, उसी के आधार पर हम लोग काम करते हैं।
तो ये टमाटर की खेती आप लोग इस पैटर्न को क्या बोलते हैं, किस तरह ये इसका उस पर काम करते हैं आप लोग?
ये इसको स्टैटिक तकनीक कहते हैं और ये ये लगाते हैं मिल्चिंग इसलिए कि पौधा का विकास ज़्यादा होता है और जंगल भी कम होता है, घास पतवार कम होता है और पौधा में ज़्यादा वृद्धि होती है।
तो इससे मतलब प्रोडक्शन पे क्या अ, अ, असर होता है टमाटर के?
टमाटर के प्रोडक्शन पर होता है कि फूल बतिया काफ़ी मात्रा में आता है और इसमें नमी भी ज़्यादा रहता है।
तो अभी किस तरह की कठिनाई होती है इस तरह की खेती अगर आप लोग करते हैं तो सरकार से किस तरह की मदद की ज़रूरत आप लोगों को चाहिए?
हाँ सरकार सरकार की तरफ़ से हम लोग को कोई सहायता नहीं मिल रहा है। अगर सरकार की तरफ़ से हमें सहायता मिलता तो हम लोग काफ़ी अच्छी और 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 बेहतर करते खेती, मगर उस तरह का सरकार की तरफ़ से कोई व्यवस्था नहीं है।
कितने ज़मीन में अभी आप खेती कर रहे हैं सब्जी की?
अभी लगभग मानिए तो तीन बीघा के आसपास।
क्या क्या उगा रहे हैं?
टमाटर है, शिमला मिर्च है, करेला है, गोभी है, भिंडी है, खीरा है, मूली है।
तो देखिए ये मीनापुर के किसान हैं और बिल्कुल इनको जो सही प्रशिक्षण है वो नहीं मिला, इसके बावजूद भी ये लोग वैज्ञानिक तरीके से टमाटर की हो चाहे शिमला मिर्च की खेती सफलतापूर्वक कर रहे हैं। ज़रूरत है सरकार को ऐसे किसानों की मदद करने की, इनको तकनीकी सहयोग प्रदान करने की, ताकि ये किसान और बेहतर कर सके। ऐसे भी मीनापुर और कांटी की पहचान सब्जी के एक बड़े उत्पादक क्षेत्र के रूप में होती है और यहाँ के किसान काफ़ी अच्छा काम भी करते रहे हैं। लेकिन अगर इन्हें तकनीकी सहयोग और वैज्ञानिक प्रशिक्षण अगर सही तरीके से मिले तो ये किसान और ज़्यादा बेहतर तरीके से सब्जियों का उत्पादन कर सकते हैं और जाहिर तौर पे इसका लाभ कहीं ना कहीं बिहार के लोगों को मिलेगा। और बिहार की जो कृषि क्रांति की बात होती है वो कृषि क्रांति तभी संभव होगी जब ऐसे किसानों की सरकार मदद करने के लिए आगे आएगी। नवनीत कुमार, ETV Bharat, muzaffarpur.